Challenging problem of the day की इस सीरीज में आज जो क्वेश्चन मैं लेकर आपके सामने आया हूं वो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन किसी एक चैप्टर में नहीं बांधा जा सकता। इस क्वेश्चन में बाइनोमियल का भी एप्लीकेशन है, इसमें परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन का भी एप्लीकेशन है, इसमें प्रोग्रेशन चैप्टर का भी एप्लीकेशन है। इसी तरह के क्वेश्चंस पिछले कई सालों से JEE एडवांस में रेगुलरली पूछे जा रहे हैं। सिंपल सिंपल कॉन्सेप्ट्स मिलकर जब वो चैप्टर मिक्स होकर कोई क्वेश्चन बनता है तो एक अच्छा डिफिकल्ट क्वेश्चन बन जाता है और आपको बड़ा दिमाग लगाना पड़ता है उस क्वेश्चन में आगे बढ़ने के लिए, उस क्वेश्चन को समझने के लिए। इस क्वेश्चन को इमीडिएटली सॉल्व कीजिए, आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए और उसके बाद मेरा पूरा सोल्यूशन भी देखिए, जिससे आपको और भी बहुत सारी चीजें समझने में हेल्प मिलेगी। राइट, ये जो क्वेश्चंस हैं ये मेरी एक बुक है challenging problems of mathematics for JEE advance, मैं उस बुक से ये क्वेश्चंस लेकर आ रहा हूं। बुक आप अभी स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये बुक आप अमेजोन से ले सकते हैं, ये बुक आप गूगल प्ले स्टोर पर हमारी एप्लीकेशन है eCareerPoint ऐप, उसे डाउनलोड करके वहां से भी ले सकते हैं। तो चलिए, I guess आपने इस क्वेश्चन पर फोकस करना शुरू कर दिया होगा। अगर आप अभी इस क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं तो वीडियो को पॉज कर दीजिए और आंसर निकालिए, और अगर आप सोल्यूशन देखना चाहते हैं तो आगे आ जाइए। सॉल्व कर चुके हैं तो आप चाहें तो वीडियो की स्पीड भी बढ़ा सकते हैं, आपका टाइम सेव होगा। एनीवेज, हम आगे बढ़ते हैं। तो चलिए सोल्यूशन पर हम आते हैं और इसको पहले हम एक बार समझ लेते हैं। ए एक सेट दिया गया है 1 2 3 अप टू 100, 100 नंबर ऑफ एलिमेंट्स उसमें हैं, and X is a subset. X एक सबसेट है हैविंग एग्जैक्टली 50 एलिमेंट्स, एग्जैक्टली 50 एलिमेंट्स हैं X में, ठीक है। कई सारे सबसेट्स बन सकते हैं उसके। और कंडीशन क्या है, एंड if, करना क्या है वो समझ लिया जाए। And if sigma P belongs to X, P is an element of subset X, X subset का P element है और P minimum की वैल्यू का सम निकालना है and that is equal to N C fifty, और हमें फाइंड आउट करना है n की वैल्यू, n find out करना है। ओके, तो चलिए सबसे पहले तो ये समझा जाए कि ये जो सीरीज है इस सीरीज का सम निकालना होगा। इस सीरीज के सम को इक्वेट कर देंगे एन सी फिफ्टी से तो n की वैल्यू आ जाएगी। तो सबसे पहले ये देख लेते हैं कि सीरीज, मतलब इस क्वेश्चन को समझा जाए, सीरीज है तो सीरीज का सम निकालना है तो नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है, इस सीरीज में एलिमेंट्स कौन से हैं, इस सीरीज में जो एलिमेंट्स हैं वो हर सबसेट का मिनिमम एलिमेंट है, ठीक है। तो हमें नंबर ऑफ सबसेट्स को चेक करना है। सबसे पहले 50 एलिमेंट्स का सेट लेना, सबसेट बनाना है, 100 नंबर ऑफ एलिमेंट्स आपको सेट ए में दिए गए हैं, तो total number of terms in the series is equals to कितने एलिमेंट्स होंगे इस सीरीज में, जितने सबसेट्स होंगे, क्योंकि हर सबसेट से एक एक एलिमेंट आपको निकालना होगा। सपोज आपने कोई एक सबसेट लिया और वो उसमें वन स्मॉलेस्ट एलिमेंट है तो वन पिक करा जाएगा। एक ऐसा सबसेट जिसमें टू स्मॉलेस्ट एलिमेंट है तो टू को पिक किया जाएगा और इन सबको ऐड करना होगा। तो नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने होंगे, जितने सबसेट्स होंगे, और सबसेट्स कितने होंगे, हंड्रेड सी फिफ्टी होंगे। तो नंबर ऑफ सबसेट्स हो गए हैं हंड्रेड सी फिफ्टी।
इतने सबसेट्स हो गए हैं। लेकिन नंबर ऑफ सबसेट्स या नंबर ऑफ एलिमेंट से काम नहीं चलेगा, हमें तो एलिमेंट की वैल्यू चाहिए कि ये जितने भी सबसेट्स हैं 100 से 50, इट्स अ ह्यूज नंबर, हर सबसेट का मिनिमम एलिमेंट हमें पिक करना है और उन सबको हमें ऐड करना है। तो चलिए हम रिवर्स शुरू करते हैं। हम अब ये देखना शुरू करते हैं कि ऐसे कितने सबसेट्स होंगे जिनमें वन स्मॉलेस्ट एलिमेंट होगा, वन लीस्ट नंबर होगा, है ना। तो वो फाइंड आउट कर लें तो उससे पता चल जाएगा कि वन को कितनी बार ऐड किया जाना है, टू को कितनी बार ऐड किया जाना है, थ्री को कितनी बार ऐड किया जाना है, ये बात हमें समझ में आ जाएगी, right. So number of subsets with one as the least element is equals to, है ना, वन अगर लीस्ट एलिमेंट है तो टोटल एलिमेंट 50 थे, वन अगर लीस्ट है तो अभी 49 एलिमेंट्स और निकाले जाने हैं, 49 एलिमेंट्स आउट ऑफ रिमेनिंग 99, है ना। 100 टोटल एलिमेंट्स हैं सेट ए में, उसमें वन एक पिक कर लिया गया, तो रिमेनिंग 99 से कोई से भी 49 एलिमेंट्स आप ले लें, उस पर्टिकुलर सबसेट में वन स्मॉलेस्ट नंबर होगा। और ऐसे कितने हो सकते हैं? ऐसे हो सकते हैं 99C49, राइट। तो 99C49 ऐसे इतने सारे सबसेट्स वो होंगे जिनमें वन लीस्ट नंबर होगा। तो वन को कितनी बार ऐड किया जाएगा? वन को ऐड किया जाएगा 99C49 टाइम्स, ठीक है। इसी तरह से ऐसे बहुत सारे सबसेट्स होंगे जिनमें टू लीस्ट एलिमेंट होगा। So number of subsets with two as the least element, two अगर लीस्ट एलिमेंट है तो ऐसे कितने होंगे वो काउंट कर लेते हैं। अगर टू लीस्ट एलिमेंट है तो रिमेनिंग 49 एलिमेंट्स उस सबसेट के टू से बड़े होंगे, और वो 49 कहां से लिए जाएंगे? वन टू तो होंगे नहीं, है ना। रिमेनिंग 98 नंबर ऑफ एलिमेंट्स से। ए में टोटल 100 थे, लीस्ट एलिमेंट टू है तो वन तो लिस्ट से हट गया, टू हमने पिक कर ही लिया, रिमेनिंग 49 हमें पिक करने होंगे out of remaining 98 elements. So how many such subsets are possible? 98C49। इतने सबसेट्स वो होंगे जो टू जिनमें लीस्ट नंबर होगा। इसी तरह से थ्री वाले भी होंगे, इसी तरह फोर वाले भी होंगे। तो ये सीरीज इसी तरह चलती चली जाएगी। तो यहां तक का जो एप्लीकेशन आप देख रहे हैं ये परमुटेशन कॉम्बिनेशन पर बेस्ड हो गया। अब हम सीरीज फ्रेम कर सकते हैं। अब जो सम हमें सामने दिखाई दे रहा है वो हमें नजर आता है, तो वो वैल्यू कितनी बन जाएगी? Sigma P minimum is equals to, अब मुझे वन ऐड करना होगा। वन कितनी बार ऐड करना होगा? उतनी बार जितनी बार वन लीस्ट एलिमेंट आता है। और लीस्ट एलिमेंट कितनी बार आता है वन? वो आता है 99 सी 49 टाइम्स आता है। ये अभी हमें हमने निकाल लिया यहां पर, तो मुझे वन इंटू नाइनटी नाइन सी forty nine, right, इस सीरीज का ये पार्ट मिल गया। प्लस अब टू ऐड करना होगा, टू स्मॉलेस्ट नंबर है, मिनिमम लेना ना हमें हर सबसेट का, तो टू स्मॉलेस्ट नंबर है और टू कितनी बार ऐड करना होगा? जितनी बार टू लीस्ट एलिमेंट बनेगा। कितनी बार टू लीस्ट एलिमेंट बनेगा? वो बनेगा 99 C 49 times, okay, 98 C 49 times. तो टू इंटू 98 सी 49, इतनी बार 2 को ऐड किया जाएगा। इसी तरह से 3 कितनी बार ऐड किया जाएगा, अगर 3 लीस्ट एलिमेंट होगा तो रिमेनिंग 97 में से 49 एलिमेंट्स को सबसेट, अ, सब, अ, सेलेक्ट किया जाना है, तो वो आ जाएगा प्लस थ्री इंटू ninety seven C forty nine. ये नेक्स्ट पार्ट आ गया सीरीज का, प्लस एंड सो ऑन, इसी तरह सीरीज चलती जाएगी। हमें लास्ट एलिमेंट जो इस सीरीज का बनता हुआ दिखाई देगा, जो पैटर्न दिखाई दे रहा है उसके अकॉर्डिंग आप सेलेक्ट कर सकते हैं, बना सकते हैं। लास्ट एलिमेंट इस सीरीज में हमें क्या डालना चाहिए, हम, अ, 51 जो है वो स्मॉलेस्ट नंबर तक जा सकते हैं। अगर 51 स्मॉलेस्ट नंबर हो तो अभी, अ, 51 को सेलेक्ट कर लिया, रिमेनिंग 49 एलिमेंट हमें और सेलेक्ट करने थे, तो 49 एलिमेंट सेलेक्ट करने के लिए कितने बचेंगे, 49 ही बचेंगे। 51 तो हमने ले ही लिया, रिमेनिंग 52 से लेकर 100 तक की काउंटिंग जो है उसमें से 49 एलिमेंट्स लेने हैं, तो that counting is equal to 49। इसका मतलब ये सीरीज जाएगी एंड सो ऑन 51 C 49, uh, C 49, 51 into 49 C 49, ये पूरी एक सीरीज बन गई। अब हमें इस सीरीज का सम फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले ये देख लिया जाए कि ये जो सीरीज है ये अब यहां पर इस तरह के क्वेश्चंस आपने बाइनोमियल में देखे हैं, है ना। बाइनोमियल में इस तरह की सीरीज का सम निकालते हैं और वो सम हम निकालते हैं कोफिशिएंट मेथड से। तो अब हमारे लिए काम की बात हो गई है ये सीरीज और इस सीरीज का सम निकालना हमारा टारगेट हो गया। ठीक है, तो चलिए अब इस सीरीज को समझ लेते हैं कि ये कैसे निकाला जाएगा। स्पेस क्रिएट करने के लिए इन सारी चीजों को मैं ऊपर शिफ्ट कर देता हूं और ये पोर्शन हमारे लिए काम का है, इसको हम ले लेते हैं। ठीक है, अब इस सीरीज को सम को कन्वर्ट करना है मुझे, तो कोफिशिएंट निकालते हुए अब हम ये काम कर सकते हैं। हमें जो फर्स्ट टर्म है इस सीरीज का वो है one into ninety nine C forty nine. ये हमें कहां मिलेगा, one plus x raise to the power ninety nine में हम एक्स पावर 49 का कोफिशिएंट ले लें तो वो ninety nine C forty nine के इक्वल होगा। ठीक है, तो वो बन जाता है coefficient of x to the power 49 in 1 plus x raise to the power 99, ये आ जाएगा। दूसरा जो टर्म है सीरीज का वो है two into ninety eight C forty nine, ये कहां मिलेगा, 2 तो आ ही जाएगा, 1 plus x raise to the power 98 के एक्सपेंशन में एक्स पावर 49 का कोफिशिएंट होगा ये, तो वो हम ले लेते हैं plus two into one plus x raise to the power 98। ठीक है, तीसरी जो टर्म है सीरीज की वो है three into ninety seven C forty nine, ये हमें कहां मिलेगा, एग्जैक्टली इसी फॉर्मेट में हम चलते जाएंगे, ये हमें मिलेगा 1 plus x raise to the power 97 में के एक्सपेंशन में एक्स पावर 49 के कोफिशिएंट के रूप में। तो ये सारे सम्स यहां निकाल लिए जाएं और जो लास्ट टर्म है वो कहां मिलेगी, वो हमें मिलेगी 51 into one plus x raise to the power 49 और इसका एक्सपेंशन जब होगा उसमें x to the power 49, अ, का कोफिशिएंट ले लिया जाए। तो ये सारा हमने ले लिया, लास्ट टर्म भी ले ली and so on plus 51 1 plus x raise to the power 49, ये सीरीज बन जाती है। ओके, 51 1 plus x to the power 49, ये सीरीज हमने यहाँ पे ले ली। अब अगर आप इस सीरीज को ध्यान से देखें, अब हमारा ऑब्जेक्टिव है इस सीरीज का सम निकालना, right. So coefficient of x to the power 49 in. अब मुझे ये सीरीज समझ में आनी चाहिए, ये सीरीज का सम अगर मैं निकाल लूंगा तो उसमें x to the power 49 का कोएफिशिएंट ले लेंगे, हमारा काम हो जाएगा। इस सीरीज का सम कैसे निकालेंगे? <clears throat> इस सीरीज का सम निकालने का तरीका, अगर आप इस सीरीज को ध्यान से देखें तो ये सीरीज एजीपी बन रही है, अर्थमेटिक ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन। और अर्थमेटिक ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन का सम निकालना अगर आपको आता है तो आप आगे का वीडियो स्किप करके डायरेक्ट उसके सम पर जा सकते हैं। अदरवाइज मैं यहाँ पर एक्सप्लेन कर रहा हूं, एक रफ शीट के लिए मैं एक अलग से स्क्रीन ले लेता हूं, वहां पर पहले मैं इसका सम निकाल लेता हूं और वो सम यहां पर हम यूज करेंगे। JEE एडवांस में इस तरह के मल्टीपल कॉन्सेप्ट्स को यूज करते हुए क्वेश्चंस आते हैं। आप देख रहे हैं इसमें सिंपल पीएनसी भी यूज हो रहा है, सिंपल बाइनोमियल यूज हो रहा है, सिंपल प्रोग्रेशन यूज हो रहा है और ये सब कॉन्सेप्ट यहाँ पर हम यूज करते हैं। तो चलिए एक स्क्रीन में ले लेता हूं यहां से रफ वर्क के लिए और ये सीरीज यहां पर हम ले लेते हैं, इस सीरीज का सम निकालेंगे। इस सीरीज में ध्यान से देखिए प्रोग्रेशन जो है वो एजीपी है और इसका जो कॉमन रेशियो है ये है one upon one plus x, one upon one plus x. और एजीपी का सम निकालने का तरीका क्या होता है, कॉमन रेशियो से मल्टीप्लाई करके एक टर्म राइटवर्ड शिफ्ट कर देते हैं और उसके बाद दोनों सीरीजेस का, दोनों इक्वेशंस का डिफरेंस ले लेते हैं। तो कॉमन रेशियो से मल्टीप्लाई कर दिया, s upon one plus x is equals to, ठीक है, और इससे मल्टीप्लाई करूंगा तो जो फर्स्ट टर्म है वो one plus x to the power 99 है, one upon one plus x से मल्टीप्लाई करेंगे और राइटवर्ड शिफ्ट कर देंगे तो ये बन जाएगा one plus x to the power 98। इसी तरह से प्लस आगे जो टर्म है वो बन जाएगी two into one plus x to the power 97। इसी तरह से ये आगे सीरीज चलती जाएगी और जो लास्ट टर्म है वो बन जाएगी and so on plus 51 into one plus x to the power 48। One upon one plus x से मल्टीप्लाई कर दिया और राइटवर्ड शिफ्ट कर दिया। अब क्या करना है हमें, ये हो गया है इक्वेशन नंबर वन, ये हो गया है इक्वेशन नंबर टू, इन दोनों का डिफरेंस लेना है और जब हम डिफरेंस लेते हैं तो यहां पर ये सब माइनस आ जाएगा, इनका डिफरेंस हम ले लेंगे और ये डिफरेंस जो है उससे ये बन जाएगा one minus one upon one plus x into s is equals to, ठीक है, फर्स्ट टर्म आ जाएगा इक्वेशन नंबर वन से one plus x to the power 99, right. अब one plus x to the power 99 का फर्स्ट में कॉफिशिएंट टू है और सेकंड में कॉफिशिएंट वन है, ठीक है, तो ये बन जाएगा one plus x to the power 98, difference ले रहे हैं क्योंकि हम, प्लस एंड सो ऑन, इसी तरह से ये सीरीज चलती चली जाएगी। डिफरेंस आप अगर फर्स्ट का लास्ट टर्म देखें तो वो है 51 into one plus x to the power 49 और सेकंड का last term x power one plus x power 48 है, सेकंड लास्ट टर्म उसमें पावर 49 होगी, तो उन दोनों का डिफरेंस आएगा, उसका कॉफिशिएंट 50 होगा और फर्स्ट में जो कॉफिशिएंट है one plus x to the power 49 का वो 51 है, तो इनका डिफरेंस आ जाएगा plus one and so on plus one plus x to the power 49 और लास्ट टर्म आ जाएगी minus fifty one into one plus x to the power 48।
ये सम आ गया। अब ये तो सिंपल जीपी है, बस इसका लास्ट टर्म हटा दिया जाए तो ये जीपी बन रही है और इस जीपी से हम इसको फाइंड आउट कर सकते हैं। ठीक है, इस जीपी का फर्स्ट टर्म हो रहा है one plus x to the power 99 और कॉमन रेशियो है one upon one plus x और नंबर ऑफ टर्म्स आ रही हैं 51, क्योंकि 49 से 99 जा रहे हैं हम। ठीक है, तो ये हो जाता है यहाँ पर इनका, इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, one minus one upon one plus x, ये बन जाएगा x upon one plus x into s is equals to, ये फर्स्ट टर्म है one plus x to the power 99, ठीक, एंड उसके बाद हमें आगे मिल जाएगा one minus one upon one plus x to the power 51, number of terms 51 है, common ratio one upon one plus x है, डिनोमिनेटर में आ जाएगा वन माइनस आर, आर यानी one upon one plus x. ठीक है, लास्ट टर्म यहां पर था minus fifty one into one plus x to the power forty eight, ये हमने और ले लिया। अब देखिए यहां डिनोमिनेटर जो है वो है one minus one upon one plus x, इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं तो ये बन जाएगा x upon one plus x, तो x को तो यहीं पर छोड़ देते हैं और जो one upon one plus x है वो ऊपर न्यूमरेटर में शिफ्ट हो जाएगा, वो इस 99 को 100 बना देगा। ठीक, यहां तक का रिजल्ट आ गया। इसको सिंप्लीफाई करके लिख लिया जाए, सब कैलकुलेशन चल रहा है। This is s is equals to one plus x to the power hundred minus one plus x to the power forty nine. ठीक है, यहां तक हमने लिख लिया। अब डिनोमिनेटर में हमें यहां पर क्या मिलेगा, डिनोमिनेटर में हमें मिल रहा है x ओनली, ये x आ जाता है। आगे है minus fifty one into one plus x to the power forty eight. ठीक है, ये जो x इससे ऊपर वाली स्टेप है उसमें s का कोफिशिएंट बन रहा है x upon one plus x और इस टर्म को हम डिनोमिनेटर में शिफ्ट कर देते हैं यहाँ पे, तो ये बन जाएगा x square upon one plus x और इधर आ जाएगा x upon one plus x. ये s की वैल्यू आ गई फाइनली। ठीक है, बाकी इसको सिंप्लीफाई कर लिया जाए, यहां से one upon one plus x जो था ये न्यूमरेटर में शिफ्ट हो जाएगा, तो ये जो s की वैल्यू बनेगी ये आ जाएगा, ये ऊपर चला गया, तो यहां से मिला हमें one plus x in raise to the power one zero one minus one plus x to the power fifty, right. Denominator में मिलेगा सिंपली एक्स स्क्वायर माइनस, अब यहां पर यहां भी one upon one plus x को न्यूमरेटर में शिफ्ट कर दिया जाए इस तरीके से, तो ये बन जाएगा fifty one into one plus x to the power forty nine upon x. ये फाइनली सम आ गया। ओके, ये पोर्शन एक तरह से एडिशनल पोर्शन इसलिए मैं कहूंगा क्योंकि एजीपी का सम निकालना या समझाना मेरा ऑब्जेक्टिव नहीं है। मेरा ऑब्जेक्टिव यही था कि इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं तो आपका प्रैक्टिस उस लेवल पर होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि मल्टीपल कॉन्सेप्ट्स मिक्स करके क्वेश्चंस बनते हैं और जिन्हें नहीं मालूम था एजीपी का सम निकालना उनको इसमें हेल्प मिलेगी। ये रिजल्ट मैं अपने फाइनल जो इससे अभी हमारा सोल्यूशन चल रहा था वहां पर यूज कर लेता हूं।
तो ये हो गया coefficient of x to the power 49 in 1 plus x to the power 101 minus 1 plus x to the power 50 upon x square minus 51 1 plus x to the power 49 upon x। ये रिजल्ट हमने वहां पर यूज कर लिया। अब देखिए आपको x पावर 49 का कोफिशिएंट फाइंड आउट करना है और यहां डिनोमिनेटर में x स्क्वायर है, ठीक है। तो 1 plus x to the power 101 में x पावर 49 सर्च करना था और इसके साथ डिनोमिनेटर में x स्क्वायर आ रहा है, तो अब आपको effectively x to the power 51 का कोफिशिएंट देखना होगा। तो coefficient of x to the power 51 in 1 plus x to the power 101 minus 1 plus x to the power 50, ठीक है। और जो नेक्स्ट पार्ट है उसमें डिनोमिनेटर में x आ रहा है और हमें न्यूमरेटर में जो टर्म दिया हुआ है उसमें x पावर 49 का कोफिशिएंट देखना था और यहां डिनोमिनेटर में x आ गया, तो ये बन जाए। अब हमें यहां कोफिशिएंट सर्च करना होगा x to the power 50 का। So coefficient of x to the power 50 in 51 1 plus x raise to the power 49, right. Result अब यहां से हम बना सकते हैं। जो पहला टर्म है 1 plus x to the power 101, इसमें से हमें कोफिशिएंट लेना है x पावर 51 का, तो वो हो जाएगा 101 सी 51, ठीक है। ये यहां पर 101 सी 51 आ जाएगा। ओके, उसके बाद हम x पावर 51 का कोफिशिएंट सर्च कर रहे हैं, किसमें, 1 plus x raise to the power 50 में। अब इसमें तो जो हाईएस्ट पावर का टर्म होगा वो x पावर 50 का होगा और तो x पावर 51 का तो कोफिशिएंट इसमें मिलेगा ही नहीं, so that is equal to 0, ये यहां पर 0 आ गया, ठीक है। फिर हम x पावर 50 का कोफिशिएंट देख रहे हैं in 51 1 plus x to the power 49, इसमें highest degree term x power 49 होगा, तो x पावर 50 का कोफिशिएंट उसमें भी 0 ही आना है, माइनस 0। ये जो 0 दोनों रिजल्ट्स आए हैं, ये रिजल्ट्स हम चाहें तो इससे पहले वाले स्टेप में भी आइडेंटिफाई कर सकते थे। X पावर 49 का कोफिशिएंट देखा जा रहा था, 1 plus x to the power 50 में डिनोमिनेटर में x स्क्वायर है, यानी इफेक्टिवली 51 का कोफिशिएंट मिलना था, तो हम उनको वहां पर भी इग्नोर कर सकते थे। और ये जो हमने सेकंड लास्ट स्टेप अभी आप देख रहे हैं उसमें केवल फर्स्ट पार्ट ही x power 1 plus x to the power 101 उतना ही सफिशिएंट था, बाकी लिखने की जरूरत नहीं थी, हालांकि उससे कोई बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। तो फाइनली जो हमारा रिजल्ट आता है वो 101 सी 51 आया, लेकिन हमें इसे कंपेयर करना है एन सी 50 से, तो हम इस 101 सी 51 को लिख लेते हैं 101 C 50, okay, and this is given as N C 50। ये हमें क्वेश्चन में एन सी 50 के इक्वल दिया हुआ था, तो एन की वैल्यू 101 आ गई, यहां से साफ साफ दिखाई दे जाता है। So answer is n is equals to 101, यही हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा।
राइट। तो जो इस तरह के जो क्वेश्चंस हैं इनमें मल्टीपल कॉन्सेप्ट्स यूज होते हैं, कॉन्सेप्ट्स छोटे-छोटे होते हैं, लेकिन जब एक साथ सारे आते हैं तो एकदम से दिमाग पर प्रेशर जनरेट करते हैं और उससे कुछ मिस्टेक्स हो जाती हैं और हम प्रॉपर डिसीजन राइट, अ, स्टेप के साथ नहीं ले पाते और इस वजह से नुकसान हो जाता है। So my dear students, I suggest कि इस तरह के क्वेश्चंस की रेगुलर प्रैक्टिस आपको करते रहना जरूरी है। सेशन को एक बार लाइक जरूर कर दीजिएगा क्योंकि, क्योंकि आपका एक लाइक हमारी टीम को मोटिवेट करता है और पूरी टीम एनकरेज होकर आपको और बेहतर कंटेंट प्रोवाइड करने की कोशिश करती है। ये जो क्वेश्चंस मैं लेकर आ रहा हूं ये मेरी बुक है advance problems of mathematics for JEE advance, इस बुक से लेकर आ रहा हूं। आप इस बुक से और बेहतर प्रैक्टिस कर सकते हैं and that book consist of around 3000 problems और इतने अच्छे लेवल पर आप वहां पर क्वेश्चन की प्रैक्टिस जनरेट करके JEE एडवांस में एक बेहतर रैंक ला सकते हैं। और इसी तरह के जो बाकी challenging problems of the day है उसकी पूरी प्लेलिस्ट है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां पर और क्वेश्चंस देख सकते हैं। Thank you very much and wish you all the best.